Solenoid valve and solenoid coil kaise Kam karti h, इसकी wiring kaise की जाती है, कहाँ इसका उपयोग किया जाता है और कैसे इसको यूज में लिया जाता है, आज हमारे वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे कि solenoid valve की वर्किंग प्रिंसिपल, wiring कनेक्शन और इसका एप्लीकेशन कहाँ होता है, उसको हम आज हमारे वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल TechWala13 में। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अगर आज ये वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं solenoid valve और solenoid कॉइल की wiring या इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, ये कैसे काम करता है और इसको हम कहाँ-कहाँ यूज में ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक वीडियो में solenoid valve और solenoid कॉइल जो दोनों की आपस में दिखाया है कि ये solenoid कॉइल है और ये solenoid valve है। तो ये दोनों एक कंबाइन है जिसमें हमने solenoid कॉइल और वाल्व को यूज में लिया हुआ है। जनरली ये मेरा 240 वोल्ट एसी का solenoid valve है जिसका एयर प्रेशर मैक्सिमम है 0.7 MPa megapascal और इसका जो 15 mm की इसकी डाया है। अब जो इसकी थिकनेस है वो 15 mm। अब मैं बात करता हूँ कि इसके कनेक्शन कैसे करने हैं। तो अपना जो कॉइल है उसका हम रेटिंग देख के उसके कनेक्शन करते हैं। जैसे कि 240 वोल्ट एसी की अगर कॉइल है तो 240 वोल्ट एसी सप्लाई देंगे, अगर 24 वोल्ट डीसी सप्लाई है तो 24 वोल्ट डीसी हम दे देंगे। ये मेरे पास जो है 240 वोल्ट एसी की कॉइल है तो हम इसको 240 वोल्ट सप्लाई देंगे। तो इसको सप्लाई कैसे देनी है, तो इसमें तीन टर्मिनल आपके लगे रहेंगे, उसके जिस तरीके इसमें दिखा रखे हैं, जिसमें एक पे अर्थ का सिंबल है, एक नंबर पॉइंट है और दो नंबर पॉइंट है। तो इसमें अर्थ, जो अर्थ वाले सिंबल है, जो बड़ा टर्मिनल है, उस पर हम अर्थ का कनेक्ट करेंगे। एक नंबर पे हम लाइन कनेक्ट करेंगे, यानी कि सीधे फेज कनेक्ट करेंगे, और दो नंबर टर्मिनल पे हम न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे। दो नंबर पे हम न्यूट्रल कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरीके से इसकी wiring की जाती है। तो जैसे ही हम इस पे सप्लाई देंगे तो इसमें क्या होगा कि जो कॉइल है उसमें मैग्नेट, मैग्नेट जनरेट होगा। मैग्नेट जनरेट होने के कारण वो एज ए इंडक्शन या मैग्नेट, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी फॉलो करेगी। तो वो क्या होगा कि इसमें जो पिस्टन लगा हुआ है, जो कि एक लंबा पिस्टन है, यहाँ पर जैसे ही मैग्नेट बनता है तो मैग जो पिस्टन है वो एक तरीके से पिस्टन मान लीजिए, जो कि क्या होगा कि जैसे ही यहाँ पर मैग्नेट बनेगा वो अपने आप उस वो उसको खींच लेगा अपनी ओर। उस कॉइल के अंदर जो मैग्नेट जैसे ही आसपास में बना तो ये इस पिस्टन को अपने ओर खींच लेगा, तो जिससे कि ये वाल्व ओपन हो जाएगा और यहाँ से सप्लाई जो है फ्लो हो जाएगी। जो भी यानी कि एयर की हो गई, एयर की या वाटर की हो गई या फिर किसी गैस की हो गई, तो वो फ्लो होने लग जाएगी। क्या होगा कि ये जो पिस्टन है यहाँ पर जैसे ही मैग्नेट का होगा वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का होगा, यानी कि जैसे ही यहाँ मैग्नेट बनेगा कॉइल में पावर सप्लाई कर ऑन कनेक्ट करते ही यहाँ मैग्नेट बनेगा तो पिस्टन को ये अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा, खींच लेगा, तो वहाँ पर होल्ड रहेगा, तो इससे कि ये वाल्व ओपन हो जाएगा और अपनी जो एयर है वाटर है उसकी सप्लाई फ्लो होने लगेगी। अब इसकी डायरेक्शन है तो हमेशा जिस डायरेक्शन में उस पर सिंबल रहता है तो इसमें जिस तरीके से इस तरीके से है तो अपने को भी इनपुट इस तरफ और आउटपुट इस तरफ कनेक्ट होता है। और इसका जो हम उपयोग है वो एयर में, वाटर में, एलएनजी में, एलपीजी में, इंडस्ट्रियल यूज में हम जनरली इसको यूज में लेते हैं, ताकि हमको उसमें कंट्रोलिंग भी करके, जैसे कि हमको इतनी देर के लिए वाल ओपन रखना है, बंद करना है, या फिर सिग्नल लेना है, पीएलसी से कमांड लेके कंट्रोलिंग देनी है कि इतनी देर के लिए रहे, तो हम इसको एज ए एज ए हम आउटपुट भी हम solenoid कॉइल को यूज में ले सकते हैं। तो ये जनरली इसका उपयोग यहाँ किया जाता है।